बिस्मिल्लाय रख्मान रहीम, अस्सलाम अलेकुम, अब हम इस वीडियो में सीखेंगे कैसे हम पाइथन को स्टॉल कर सकते हैं, उसके साथ हम एक IDE भी स्टॉल करेंगे, जिसका नाम है पाइचाम, आप लोगों को सबसे पहले गूगल खुलना है, और यहां लिखना है डाउनलोड पाइथन, पाइथन की अपनी वेबसाइट है, आप लोग उसी को खोली है तो जाना भीतर रहेगा, यह आपने खोली, इसके बाद जो अब आप लोग बहुत लखी है, कि पाइथन का सबसे ल सब्सly तो आप लोग के न्यू फीचर थे तो हम लोग वोसे के हैं आप यहां पर क्लिक कीजिए, तो अब यह दॉल्लोड हो रहा है, यह हो गया है, साइट है इसको ओपिन किया यह आगे डाउनलोड यहां पर किलिक किया डाउनलोड पर अब इसके अंदर दो है एक प्रोफेशनल एक कम्मुनेटी है तो हम लोग कम्मुनेटी वर्जन पर जाएंगे तो यह बिल्कुल एबसलूटली फ्री है दोनों साफ़ेट यह भी डाउनलोड हो रहा है डाउनलोड होने के बाद आप लोग यहां पर किलिक करेंगे तो इसको सिंपली आपको इस्टॉल कर लेने और नुटिंग अलस अब मैं आपको मुबाइल के बारे में बताता चलूंगे अगर आप लोग लेना है अब आप लोग जिस तरह यह विडियो देख रहे हैं आप लोग जो मैं कोडिंग बताऊंगा अब इस सीख भी सकते हैं इजी ली पैटन कर लिया है चले हम खौल के देखने चल रहा है यह नहीं चल रहा है इसके लिए नान को एक बार बता हूँ अगर आप यह नो प्रिफन की आईडियली पर काम करते हैं और देखते हैं यार कैसे काम करता है तो दोस्तों हमने इस पिली का 2 पिलस 3 5 means notepad पर काम नहीं कर रहा है यहां काम कर रहा है तो अब हम देखते हैं 3-1 is 2 good यार लजबी कर लिया माइनस भी कर लिया अब हम कुछ मुल्टिप्लिकेशन करते हैं 3 multiply by 5 it's 15 that's awesome चले अब हम कुछ यहां divide करते है 12 divided by 3 4.0 यार why is it 4.0 देखें 2 plus 3 5 आया 3 minus 1 2 आया 3 plus 3 into 5 15 आया 12 divided by 3 4 आना चाहिए 4.0 क्यों आया क्योंकि यह float है float वह values होती है जो decimals में तो अब हमें अगर नॉर्मल लेकर आना है जो float में ना है जो float में वैल्यू नहीं होती उसको integer कहते हैं तो उसके लिए हम double divide लगाते हैं तो देखें अब 4 आगिया अब अब फॉर example मेरे बास value is 17 इसको मैं divide by 3 करता हूँ तो यह 5.66 आई है mathematics में एक चीज होती है remainder remainder के जो value बच जाती है तो 17 परसंटेज का sign और अब मैं इसको अगर 3 लिखता हूँ तो remainder 2 आया है और 17 दो दफ़र divide और 3 लिखता हूँ तो 5 आया है अब इसमें float value नहीं दिए 5 दिया integer दिया 5 है 0.666 इसने कायब कर दिया और बागी कितना बचा 2 बचा क्योंकि 3 के टेबल में तो 17 नहीं आता 3 5 15 बागी कितना बचा 2 वो remainder है remainder मालूम करने के लिए हमने modulus का sign लगाती है तो 2 बच गया चलें आप हम इसमें कुछ complex करके दिखते हैं complex यह क्लिकता हूँ मैं 7 plus 9 minus 2 its foot working मितलब कोई इसमें problem नहीं है इसमें हर चीज बोर्ट मास रूल किता है तो यह बोर्ट मास रूल किया होता है इसमें सबसे बहले brackets होते हैं फिर order, division, multiplication, addition and subtraction यह left to right चलता है addition, subtraction, चलें मैं आपके एक चीज दिखाता हूँ 7 plus 9 multiply by 3 इसने answer दिया 34 उसने क्या किया 9 को 3 से multiply किया 27 और 7 plus 27 is 34 अगर मैं यही काम bracket लगा के करता हूँ 7 plus 9 multiply by 3 answer is 48 means पहले से bracket को solve किया 7 plus 9 is 16 फिर 16 multiply by 3 is 48 तो that's awesome अगर हमें किसी चीज की पावर चाहिए तो हम कैसे करते हैं अगर 2 की पावर चाहिए 2 into 2 into 2 into 2 मतलब 2 की 4 पावर चाहिए तो योग यह 16 आप इतनी दफ़तों नहीं लिखेंगे ना तो 2 लिखकर मैं double static 4 लिखूंगा तो 2 पावर 4 is 16 अभी तक तो हमने दो टैप्स पर बात किये डीचर और फ्लोड जो के इतना बड़ा नहीं है अब हम बात करते हैं 3rd tab of data उसको कहते है चैनल तो देखें इजास future scope चैनल आगी है इसको लिखने के एक तरीका और है वह है print function को यूज़ करना इजास future scope चैनल लिखा मैंने अब देखें दूरो में एक फरक है उपर वाले के अंदर कोडेशन के अंदर इजास future scope आ रहा है दूसरे में कोडेशन नहीं आ रही जो के साथ अच्छा लग रहा है अगर मैं चाहूं तो देखें इस ट्रिंग से क्या भी कर सकता हूं यूट्यूब लिखा मैंने और इसको मल्टिप्लाइ बाइ 15 कर दिया अब देखें 15 दफा यूट्यूब सागिया डेस फ़न प्रिंट फंक्शन में मैं आपको एक बात बता दूँ कि इसके अंदर आप प्रिंट लिखने के बाद इस पेस देंगे और आपको जो भी चीज होगी उसका सिंगल कोडिक्शन है डबल कोडिक्शन में देंगे वैल्यू सेम आईगी तो आप कुछ भी यूज कर सकते हैं जो आपका दिल चाहे तो अब आप इसकी प्रैक्टिस करें ताब कि आपका जाद अच्छे से हैंड्स-on experience हो चाहे अब एक सारा काम मोबाइल फू